हे गाइस, स्वागत है आपका AstroSage टीवी यूट्यूब चैनल पर और मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त dsk. आज मैं बात करने जा रहा हूं लव और मैरिज कंपैटिबिलिटी की, जो कि आधार होगी आपकी राशि यानी कि आपके चंद्र जहां पे बैठा होगा या आपके लगन के आधार पर। सो, सबसे पहले बात करते हैं aries की। aries की compatibility in terms of love और मैरिज कैसी रहेगी अन्य राशि वालों के लिए। aries की aries के साथ काफी हद तक सेम फिलॉसफी रहेगी क्योंकि दोनों के स्वामी सेम है, यानी कि लव में आप भी बहुत ज़्यादा पॉजेसिव रहेंगे और आपका पार्टनर भी पॉजेसिव रहेगा। मैरिज का देखें तो आप दोनों के बीच में एक अग्रेसिवनेस जरूर रहेगा क्योंकि मंगल जो है वो वहां पे अपना इंपैक्ट जरूर छोड़ेगा। aries की अगर बात करें टॉरस के साथ में, तो टॉरस जो साइन होता है वो है वीनस, और वीनस जो होता है वो न्यूट्रल होता है मंगल के लिए, यानी कि टॉरस वालों की जो कंपैटिबिलिटी होगी इन टर्म्स ऑफ लव और मैरिज काफी हद तक न्यूट्रल होगी, बट ये कम और ज्यादा हो सकती है जैसे कि आपकी कुंडली में योग और दोष होंगे। अगर अच्छे योग हैं तो ये न्यूट्रल से पॉजिटिव साइड पे जाएगा और अगर दोष हैं तो न्यूट्रल से नेगेटिव साइड पे जाएगा। अब बात करते हैं जेमिनाई की। जेमिनाई का जो लॉर्ड है वो है मरकरी, और मैं आपको बता दूं मंगल जो है मरकरी को अपना दुश्मन मानता है, यानी कि आपकी compatibility in terms of love और मैरिज काफी हद तक डिस्टर्ब्ड रहेगी। बट ये कंपैटिबिलिटी काफी हद तक अच्छी हो जाएगी अगर आपकी कुंडली में मंगल या बुध किसी तरीके का योग बना रहा है, बट ये वह सिचुएशन हो जाएगी अगर ये दोनों कोई दोष में इंडल्ज हैं, यानी कि अपनी हिस्सेदारी दे रहे हैं किसी दोष में। चौथा है कर्क यानी कि कैंसर। कैंसर का जो स्वामी है वो है चंद्र। चंद्र जो है वो मंगल का काफी अच्छा दोस्त है क्योंकि चंद्र एक तरीके के से मदर का इंडिकेटर है और जो मंगल होता है वो भूमिपुत्र यानी कि पुत्र का इंडिकेटर है। तो माँ और बेटे के बीच में जो प्यार है वो हमेशा अच्छा रहता है। हालांकि चंद्र की ही कुंडली में वो नीच का होता है, बट उससे फर्क नहीं पड़ता क्योंकि माँ के लिए लड़का खराब है या अच्छा है वो उसको प्यार करता है। सो बेसिकली इस कंपैटिबिलिटी में अगर देखें तो काफी हद तक आपका रिलेशनशिप स्टेबल और सक्सेसफुल रहेगा। बट अगर कहीं ये मंगल आपके कुंडली में चंद्र को देख रहा है यानी दृष्टि रख रहा है, तब आपके कंपैटिबिलिटीज में इश्यूज आ जाएगा इन टर्म्स ऑफ लव और मैरिज। फिफ्थ जो साइन है वो है लियो। अब लियो जो है वो थोड़ा सा एनर्जेटिक साइन है क्योंकि सूर्य का है, सूर्य जो होता है वो एनर्जी को डिनोट करता है। और सबसे बढ़िया बात यह है कि जो सूर्य होता है वो मंगल की राशि में उच्च का होता है दोस्तों। तो यानी कि अगर आप aries साइन के जातक हैं, यानी कि आपकी जन्म कुंडली जो है के फर्स्ट भाव में aries है यानी मेष है या चंद्र आपके aries साइन में है, तो आपके लिए कंपैटिबिलिटी काफी अच्छी रहेगी, क्योंकि सूर्य तो आपकी राशि में उच्च हो जाएगा। मगर आप दोनों को यह ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि मंगल भी एक अग्नि तत्व है और सूर्य तो ऑलरेडी एक अग्नि है। सो आपके दोनों के बीच में जो आर्गुमेंट होगी उसके लिए आपको पेशेंस रखना बहुत जरूरी है, अदरवाइज आप लोग लड़ते झगड़ते हमेशा रहोगे, बट प्यार भी उसी तरीके से बढ़ेगा। सो मैं कह सकता हूं ये कंपैटिबिलिटी काफी हद तक अच्छी रहेगी। सिक्स्थ जो साइन आता है वो होता है वर्गो। अब वर्गो अगेन मरकरी का साइन है, जैसे कि मैं इससे पहले बता चुका हूं जेमिनाई के पार्ट में कि मरकरी जो है वो मंगल के साथ अच्छा फील नहीं करता और मंगल भी मरकरी के साथ अच्छा फील नहीं करता। सो आपकी कंपैटिबिलिटी aries वालों के साथ में काफी हद तक खराब रहेगी, बट मरकरी अगर आपकी कुंडली में अच्छा है, एग्जॉल्टेड बैठा हुआ है या किसी योग में इंडल्ज है, तो आपके लिए ये रिलेशनशिप काफी हद तक अच्छा रहेगा और आप सुकून से अपनी जिंदगी अपने पार्टनर के साथ व्यतीत करेंगे। सेवंथ जो साइन है वो आता है लिब्रा। अब लिब्रा अगेन यानी कि फिर से वीनस का साइन है और वीनस के साथ मंगल की जो कंपैटिबिलिटी है वो न्यूट्रल है। अगर इस न्यूट्रल केस में अगर आप देखोगे तो लिब्रा वालों के सेवंथ भाव में aries आ जाता है, तो यानी कि इस केस में लिब्रा के केस में आपकी कंपैटिबिलिटी पॉजिटिव साइड पे रहेगी, क्योंकि वो सेवंथ साइन पे, सेवंथ भाव पे ऑलरेडी आ गया जो कि मैरिज का है। सो अगर मैरिज के भाव में वो आ गया तो उसको वो बली करेगा, वो उसको अच्छा करेगा। एट्थ साइन होता है स्कॉर्पियो का। स्कॉर्पियो मंगल की खुद की राशि है, यानी कि वो खुद के अपने घर में है। तो ऐसी कंपैटिबिलिटी यानी कि aries और स्कॉर्पियो वाले लोगों की काफी हद तक सेम रहेगी। अगर आपने लड़ाई की तो उसने भी लड़ाई की, अगर आपने प्यार किया तो उसने प्यार किया। तो इसके नजरिए में अगर हम देखें तो जैसे टिट फॉर टैट यानी कि जैसे को तैसा जो मिलता है वैसा होगा। सो अगर आप प्यार देंगे तो आपको प्यार मिलेगा, ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको उसको कैसा रिस्पॉन्स देना है। So in terms of compatibility देखा जाए तो ये आपके लिए बेहतर है, बट अगर आप इस चीज को खराब करना चाहो तो वो आपके ऊपर होता है। सो मेरे हिसाब से ये कंपैटिबिलिटी काफी अच्छी रहेगी, depends upon your behaviour. Ninth जो साइन होता है वो होता है साजिटेरियस यानी कि धनु का। जुपिटर जो है वो बहुत ज्यादा अच्छा दोस्त है मंगल का, क्योंकि ये aries के अगर हम कुंडली बनाते हैं तो नाइन्थ भाव आता है सैजिटेरियस का, जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट और सबसे ज्यादा बेनिफिक हाउस है। तो जुपिटर वाले लोगों यानी कि सैजिटेरियस के लोगों की कंपैटिबिलिटी जो aries वालों के साथ है काफी हद तक बेहतर होगी। अगर आपकी कुंडली में जुपिटर दोष में भी इंडल्ज है स्टिल आपकी बहुत अच्छी रहेगी, क्योंकि जुपिटर एक नेचुरल बेनिफिक है जिसे हम कह सकते हैं डिवाइन ब्लेसिंग्स है। तो खराब होने के बावजूद भी वो कुछ ना कुछ अच्छा देता ही है। सो बेसिकली aries की सैजिटेरियस के वालों के साथ compatibility in terms of love और मैरिज काफी हद तक अच्छी रहेगी despite of any dosha. Tenth sign Capricorn यानी कि shani का। shani मंगल के साथ न्यूट्रल फील करता है, ऑल्दो shani एक क्रूअल प्लैनेट है, यानी कि क्रूर ग्रह है, और मंगल भी एक क्रूर यानी कि क्रूअल प्लैनेट है, बट दोनों की जो एनिमिटी है वो नहीं दिखती, यानी कि दोनों में दुश्मनी नहीं दिखती, दोनों न्यूट्रल हैं। बट अगर एक दूसरे को छेड़ेगा तो दूसरा उसका रिस्पॉन्स जरूर देगा, क्योंकि दोनों ही क्रूअल हैं, दोनों ही क्रूर हैं। सो बेसिकली aries वालों की कैप्रिकॉर्न वालों के साथ जो इंटीमेसी लेवल रहेगा, कंपैटिबिलिटी लेवल रहेगा इन टर्म्स ऑफ लव और मैरिज, काफी हद तक मॉडरेट रहेगा, और ये एक्सट्रीम जा सकता है, depends upon your yoga and dosha. अगर खराब दोषा में इंडल्ज है आपका मंगल या shani तो आपको ये खराब रिजल्ट देगा, बट अगर shani या मंगल अच्छे योगा में इंडल्ज हैं या दोनों में से एक कोई भी अच्छे योगा में इंडल्ज है तो आपकी जो लेवल है कंपैटिबिलिटी का वो काफी हद तक अच्छा रहेगा। इलेवेंथ साइन भी जो आता है वो एक्वेरियस का आता है, shani का आता है, बट इसमें डिफरेंस है। डिफरेंस ये है कि अगर aries की हम कुंडली लेते हैं तो ये इलेवेंथ भाव में जाता है, यानी कि कंपैटिबिलिटी के टर्म्स में देखें तो ये काफी हद तक आपको गेन देगा, यानी कि इस केस में आपका पार्टनर आपके लिए लकी साबित होगा। आप कुछ भी करें वो आपको गेन ही देगा, यानी कि अगर आप उसको नाराज भी करते हैं तब भी वो आपको प्यार करेगा। तो ये कंपैटिबिलिटी काफी हद तक shani के अगर दृष्टि से देखा जाए काफी हद तक अच्छी है। सो इस केस में मैं इसको कहूंगा कि आपको अपने पार्टनर के लिए थोड़ा सा प्यार ज्यादा रखना चाहिए, उस पर गुस्सा नहीं करना चाहिए, क्योंकि मंगल जो है वो अग्रेसिव और गुस्से का कारक है। आखिर में जो साइन आता है वो आता है पाइसिस का। पाइसिस जो होता है जुपिटर का साइन, और ये बारहवें भाव को रिप्रेजेंट करता है aries की कुंडली में। अब इसका जो स्वामी है वो जुपिटर है, गुरु है, यानी कि उसका घनिष्ठ मित्र है, उसका एक्सट्रीम लेवल का दोस्त है। बट क्योंकि ये ट्वेल्थ भाव की राशि है, यानी कि वो ट्वेल्थ हाउस में चली जाती है, तो इनकी जो कंपैटिबिलिटी होती है वो काफ़ी हद तक इमोशनल स्टैंडर्ड्स के ऊपर खड़ी होती है, यानी कि इमोशनल काफ़ी होते हैं। इन दोनों के बीच में अगर किसी भी तरीके की प्रॉब्लम आएगी तो वो इमोशनल इम्बैलेंस आएगी। हालांकि इसके अलावा उनके बीच में कभी किसी चीज़ का इम्बैलेंस नहीं आएगा, बट इमोशनली ये दोनों एक दूसरे से काफ़ी अटैच होंगे। तो अगर किसी ने किसी को इमोशनली हर्ट किया तो इस रिलेशनशिप में काफ़ी प्रॉब्लम आ सकती है। सो ये मेरे वीडियो में मैंने आपको बताया compatibility, intimacy level on the basis of love और मैरिज कि कैसे रहेगी अन्य राशि वाले जातकों के साथ। इसके अलावा हमारे इस channel AstroSage TV YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हमारे जो लेटेस्ट वीडियोस हैं उसका नोटिफिकेशन आपकी तरफ आता रहे। धन्यवाद, नमस्कार।